तो हेलो एंड वेल्कम टू मैं टू मैं टेक्निकल आजमी चैनल में एक बार फिर से आपका सुवागत है तो चले सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीबो के ओल फोन के एवाई कलर चेंज के बारे में हैं सो गर आपके पास बीबो का कोई भी फोन है एंड आप उ चलते हैं वीडियो को सुरू करते हैं इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक के लेना एंड इस्टरग्राम का लिंक मिल जागा डिस्क्रिप्शन में वहां से जा कि आप लोग फोलो कर लेना तो फानले दूस्तों हम बात करने वाले हैं वीबो के ओल फोन में आप एवाई कल और दखने को मिल जागा तो मेरे पास वीबो का वे 23 5G फोन है आप लोग देख सकते हो एंड इस फोन में आप लोग को बताने वाला हूँ इवाई कलर के बारे में जो की इवाई कलर आप आप किसी भी डिवाईस में आप वीबो के इवाई कलर को चेंज कर पाओ गई अगर कि युज़ करने के लिए जाना पड़ेगा आपके फोन के सडिंग के अंदर आपको आने के बाद आपको स्कॉल करके निचे आना न आपको मिल जबंगा особo Empire का यहाँ पे आप लोक को किलिक करना और आपको नीची मिल लेगा युवाई कलर का option अब दोस्तों यहां पर युवाई कलर वाले पर जैसे आप क्लिक करते हो तो आपको इस तरीके का फाले युवाई करने के बाद उसके सब्च है यहाँ पर को अप्लाई कर तो आप यहाँ पर यहांपर को अप्लाई करू誉 कर सकते हो एंड इस तरीके से आपका color change होते रहेगा तो दूस्तों जैसे मैं आप एक color को customize करता हूं तो हमारे phone का color इस तरीके से यहाँ पर change हो जाता है एंड वाई color में आपको setting के अंदर तो अल्भं के अंदर आने के बाद हमें आप यहाँ पर को apply करते हैं अब हमें यहाँ बीज़ा फोन में करते हैं अब हमारे phone में यह फोन में इस तरीके से apply हो चुका है यह wallpaper मने अपने फोन में apply किया अब अब चलते हम अपने UI Color पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको मिल जाता UI Color में Color Change करने का Option तो इस तरीके से आपको Color कस्टमाइज करने का Wallpaper के जरीए मिल जाता, नीची आपको Wallpaper के जरीए मिल जाता, एंड उपर में जो है आपके अपने हिसाब से आप कस्टमाइज कर सकते हो, आपको यहाँ पे UI Color सेटिंग मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे और UI Color का Option इस तरीके से मिल जाएगा तो दोस्तों आप इस तरीके से अपने किसी भी वीवो के डिवाइस में आप UI Color को कस्टमाइज कर सकते हो अगर आपके पास चाहे कोई भी वीवो का फोन है, आप उसमें UI Color को मैंटेन कर सकते हो, तो दोस्तों पुराना अगर फोन है आपके पास तो उसमें होगा नहीं, जोकि Android 11 से लेके, Android 12 से लेके 13 तक आप लोग को देखनों को मिल जाता है जोकि मज़े का बात है, यहाँ पर है कि Android 13 में जो आपको मिलता है UI Color उसमें आप आइकन को भी यहाँ पर होम स्क्रीन का जितने भी Google का आइकन होगा आपके फोन में रैंक करते हैं, ओ सभी का Color आपका यहाँ पर Android 13 में चेंज हो जाता है जोकि यहाँ पर Фंटाच्वाष 13 में आप लोगको देखनों को नहीं रहता है . १११ अप लोग देख सकत है तो देख सकतो। इस तरेके हमारे फोन में Android 13 इस तरीके से रहरा है तो अगर आपके फोन में 5,4,13 एंड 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 रटीन रन करा तो आपको भी यह मिल गाएगा UI Color चेंज करने का उप्शन इस तरीके का आइकन होगा अभी आप चेंज कर सकते हो अपने फोन में तो मैंने यहाँ पर आप लोग को बता दिया कैसे आपको UI Color को कस्ट्माइज करना एंड यूज करना है वीव के किसी वीडियो स्मझ में आप लोग को समझ में आगया होगा कैसे आपको अपने फोन में चिकाऊट करना एंड एवाई Color को कैसे चेंज करना मैंने डिटेल में बता दिया होगा तो चलिए आज के लित नहीं, आज जूपकर हमरे वीडियो आच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकर को तबाके इंट प्रेस कलेना ताकि हर एक वीडियो का नाटो पकेस्टन सबसा पले आप तक पहुचे तो चलिए फिर मिलते किसी इंटरेस्टन के सब्सक्राइब के साथ तब तक लिए जया हिंद, जया भारत, बावा दस्तों